Hello guys, welcome to the car show. आज आपके सामने है ऑल न्यू 2022 Skoda Kushaq. ये Skoda Kushaq का मोंटी कार्लो एडिशन है जो कि अभी नाइन्थ ऑफ मई को लॉन्च किया जाएगा एंड आज है सेवेंथ। तो आप सभी के लिए मैं लेकर आया हूँ इसका एक क्विक वॉक राउंड वीडियो। बात करेंगे इस वीडियो के अंदर हम क्या क्या चेंजेस इस कार के अंदर किए गए हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके फ्रंट से। तो यहाँ पर आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में अब ग्रिल मिल जाती है जो कि पहले आपको क्रोम के साथ मिलती थी। नीचे आपको यहाँ पे ग्लॉसी ब्लैक इंसर्ट्स मिलते हैं, साथ ही आपको यहाँ पे भी ग्लॉसी ब्लैक इंसर्ट्स दे दिए गए हैं। अलॉय व्हील्स भी इस कार के चेंज कर दिए गए हैं। यहाँ पर आपको इसमें कुछ इस तरह का डिजाइन अब अलॉय व्हील्स में मिल जाता है। बाकी आपको यहाँ पे ब्रेक कैलिपर्स जो है वो रेड कलर में मिलते हैं। बाकी अगर बात करते हैं ना पहले वाली पहले वाली Kushaq की, तो पहले वाली Kushaq आपको यहाँ पर कुछ इस तरह की मिल जाती थी। फ्रंट प्रोफाइल से आपको यहाँ पे क्रोम मिलता था, नीचे आपको यहाँ पे सिल्वर इंसर्ट्स इस पर पूरे मिल जाते थे। बाकी आपको यहाँ पे इसमें मैट ब्लैक फिनिश में आउट आउटलाइनिंग दी गई है और उस पर आपको यहाँ पे ग्लॉसी ब्लैक में दे दी गई है। तो ये काफ़ी बढ़िया लग रही है ओवरऑल फ्रंट प्रोफाइल से। बाकी ग्रे कलर भी आता है इसके अंदर तो वो और भी ज़्यादा बढ़िया लगता है। बाकी आपको यहाँ पे इसमें मिल जाएगी मोंटी कार्लो की बैजिंग। फिर आपको यहाँ पे ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में इसके ओवरवीएम अब दे दिए गए हैं। पहले आपके बॉडी कलर मिलते थे एंड क्रोम लाइनिंग जो आपको यहाँ पे टॉप एंड वेरिएंट में मिलती थी वो यहाँ से हटा दी गई है। पहले आपको यहाँ पर कुछ इस तरह की क्रोम लाइनिंग मिल जाती थी। एंड दोनों ही कार्स ये टॉप वेरिएंट है एंड दोनों ही 1.5 हैं। बाकी अगर बात करते हैं यहाँ की, तो यहाँ पर आपको इसमें थोड़ा डार्क क्रोम के अंदर मिल जाता है इसका डोर हैंडल, जो कि पहले आपको नॉर्मल क्रोम में मिलता था। ये भी एक फीचर फ़र्क आपको देखने को मिल जाता है। फिर आपको यहाँ पे कंप्लीट ऐसा कुछ लुक मिल जाता है इसके अलॉय व्हील्स का। बैक की अगर बात करते हैं तो बैक में अब आपको यहाँ पे Skoda की जो बैजिंग है वो दी जाती है ब्लैक कलर में। साथ ही आपको नीचे Kushaq की बैजिंग भी ब्लैक कलर में मिलती है। और यहाँ पर जो आपको पहले क्रोम लाइनिंग मिलती थी ये भी अब ब्लैक कर दी गई है। पहले आपको यहाँ पर ओवरऑल कुछ ऐसा आपको कंप्लीट लुक मिलता था कार का बैक प्रोफाइल से। बाकी अगर इस साइड की बात करें तो यहाँ से आप देख सकते हैं पूरी की पूरी कार को। रूफ पर अब आते हैं तो रूफ पर आपको यहाँ पे ग्लॉसी ब्लैक पूरा ट्रीटमेंट देखने को मिल जाता है। रूफ रेल्स भी यहाँ पे ब्लैक कलर में मिलती हैं जो कि पहले आपको यहाँ पे सिल्वर कलर में मिल जाती थी। एंड आपको यहाँ पे ड्यूल टोन का मिल रहा है ऑप्शन, पहले आपको सिंगल टोन ही मिलता था इस कार के अंदर। बाकी अंदर भी इस कार के काफ़ी सारे चेंजेस किए गए हैं जिनके बारे में अभी हम कार के अंदर चलकर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा आपकी कार के लिए एक बहुत ही बढ़िया कार परफ्यूम के बारे में, जो कि है इन्वॉल्व वन का मस्क कार परफ्यूम। इसकी फ्रेग्रेंस बहुत ही ज़्यादा मस्त है। इसके अंदर आपको यहाँ पे ऊपर की तरफ फ्रेग्रेंस कंट्रोल लिड भी मिल जाती है, जिसकी मदद से आप इसमें फ्रेग्रेंस को भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एंड ये easily around 45 to 60 days तक लास्ट कर जाएगा जब भी आप इसे अपनी कार के अंदर खोल कर लगाएंगे। तो ज़रूर से जाकर इसे बाय करें। लिंक आपको इसका नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And the car show coupon code use करने पर आपको इसके ऊपर Flat 10% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। चलिए अब चलते हैं कार के अंदर। तो गाइस जैसे कि इस कार के एक्सटीरियर्स में सब कुछ ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में कर दिया गया है, अंदर आती है आपको यहाँ पे काफ़ी कुछ इसमें रेड कलर में देखने को मिलता है। सबसे पहले बात करते हैं इसकी सीट्स की, तो यहाँ पर आपको इसमें वेंटिलेटेड सीट्स ऑफर की जाती है, जिनकी अब सराउंडिंग्स पर आपको पूरी लेदर में रेड कुशनिंग ऑफर की जाती है। बाकी आप इसका डैशबोर्ड भी यहाँ पे देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा अग्रेसिव ये लग रहा है, काफ़ी स्पोर्टी फीलिंग ये दे रहा है कार के अंदर।
पूरा आपको यहाँ पे ग्लॉसी रेड टचेस इसमें देखने को मिल जाते हैं। सेंट में जो सबसे बड़ा चेंज इस कार में किया गया है वो है इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में। अब आपको यहाँ पे टॉप एंड वेरिएंट के अंदर मोंटी कार्लो में आपको यहाँ पे fully digital instrument cluster offer किया जाता है, जैसे कि आपको Skoda स्लाविया के अंदर मिलता है। बाकी अगर आप इसका वैसे नॉर्मल वाला स्टाइल में टॉप एंड वेरिएंट लेंगे तो उसके अंदर भी आपको यहाँ पे ये मीटर नहीं मिलता, आपको वहाँ पे एनालॉग मीटर ही ऑफर किया जाता है। बाकी आपको यहाँ पे इसमें दिया जाता है D S G gear box and side पे आप ग्लॉसी रेड फिनिशिंग देख रहे हैं जो कि कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लग रही है। बाकी अगर फीचर्स वगैरह के अंदर मेन चेंजेस की बात करें तो सबसे बड़ा चेंज इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में आया है और उसके अलावा और कोई भी मेजर यहाँ पे चेंज आपको देखने को नहीं मिलेगा। बस जो आपको यहाँ पे रेड इंसर्ट्स हैं ये ऐड ऑन कर दिए गए एंड ये कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहे हैं। ऊपर आपको यहाँ पे ऑटो डिमिंग आईआरवीएम दिया गया जो कि फ्रेमलेस डिजाइन में आता है एंड काफ़ी बढ़िया ये लगता है। सनरूफ भी आपको यहाँ पर इस कार में मिल जाती है जो कि आपको इस साइज़ की कुछ मिलती है एंड इसे आप यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिकली ओपन या क्लोज कर सकते हैं एंड वन टच का फंक्शन आपको यहाँ पर इसमें मिल जाता है। बाकी मैं अभी इसे पूरी तरह से ओपन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ऊपर से कार ये काफ़ी ज़्यादा गंदी है एंड सनरूफ के अंदर कुछ ना कुछ कचरा फंस जाएगा अगर, अगर मैं इसे पूरी खोलूंगा। बाकी आपको इस कार का proper detailed walk round video भी जल्दी मिल जाएगा जैसे ये कार लॉन्च हो जाएगी, यानी कि नाइन्थ ऑफ मई को, जो कि आपको शोरूम के अंदर दिया जाएगा। बाकी अभी ये फर्स्ट लुक की आपको मैंने देना था कि क्या क्या यहाँ पे आपको चेंजेस देखने को मिलते हैं और कहाँ कहाँ पे आपको यहाँ पे इंप्रूवमेंट्स देखने को मिल जाती हैं। बाकी इसके अंदर आपको वही सेम पहले की तरह ही रिवर्स पार्किंग कैमरा मिल जाता है, कोई भी 360 कैमरा वगैरह को यहाँ पर इस कार के अंदर ऐड ऑन नहीं किया गया, आपको सिर्फ एक ही कैमरा मिलता है जो कि है सिर्फ रिवर्स के लिए। एंड अभी ये स्क्रीन यहाँ पे अभी फिलहाल ऑन नहीं है। बाकी आपको इसके अंदर भी कोई चेंज देखने को नहीं मिलेगा, ये आपको सेम जो कि आपको स्लाविया और साथ ही Kushaq में मिलती है। बाकी वेरिएंट्स के अंदर वही सेम आपको यहाँ पे मिलती है जो कि आते हैं वायरलेस एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले के साथ। बाकी जो मेजर चेंज था यही था इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में जो कि फुल्ली डिजिटल कर दिया है एंड ये काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी एंड प्रीमियम लग रहा है। एंड इसके अंदर भी आपको यहाँ पे रेड इंसर्ट्स देखने को मिलते हैं एंड ये ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी लगते हैं कार के Interiors को देखते हुए क्योंकि उससे काफ़ी ज़्यादा मैच हो जाते हैं। बाकी ओवरऑल अगर बात करते हैं तो मेरे को ये सभी चेंजेस इस कार के अंदर काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगे। कीज़ भी अब मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको इस कार के अंदर पहले की तरह ही कुछ इस तरह की फ्लिप कीज़ ऑफर की जाएगी जो कि आती है लॉक अनलॉक और टेलगेट ओपनर के बटन के साथ। बाकी अब बंद कर देते हैं इसे एंड चलते हैं इसकी बैक सीट के अंदर। तो बैक सीट के अंदर भी अगर चेंजेस की बात करते हैं तो यहाँ पर भी आपको इसमें वही सेम रेड इंसर्ट्स का डिफरेंस देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पे पहले रेड स्टिचिंग मिल जाती है इसके आर्मरेस्ट के ऊपर और कुछ ऐसी आपको यहाँ पर इसमें सीट्स मिल जाती हैं जो कि आती है ब्लैक एंड रेड कलर के अंदर एंड ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रही है। सेंटर में आपको यहाँ पे भी आर्मरेस्ट दिया जाता है जो कि आता है दो बॉटल होल्डर्स के साथ। रियर एसी वेंट्स भी आपको मिल जाते हैं, एलईडी लाइट्स भी आपको यहाँ पर इसमें मिल जाती हैं। बाकी स्पेस वगैरह आपको सब कुछ सेम ही मिलने वाला है क्योंकि सिर्फ आपको यहाँ पे फीचर्स के अंदर और कलर कॉम्बिनेशन के अंदर डिफरेंस देखने को मिलता है मॉडल वाइज। और अब मैं आपको दे देता हूँ एक क्लोजर लुक इसके अलॉय व्हील्स का भी, जिनके अंदर यहाँ पे अब रेड ब्रेक कैलिपर्स को ऐड कर दिया गया है। एंड पर्सनली मेरे को काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगे अब इस कार के अलॉय व्हील्स। पहले आपको यहाँ पे थोड़े अलग डिज़ाइन में डायमंड कट मिलते थे, अब आपको यहाँ पे ग्लॉसी ब्लैक डायमंड कट मिल जाते हैं। एंड ग्लॉसी टचेस ना आपको और भी काफ़ी सारी जगहों पर इस कार के अंदर देखने को मिल जाते हैं एंड जो कि आप यहाँ पे इसकी फ्रंट प्रोफाइल के अंदर देख ही सकते हैं। And most probably Skoda Slavia के अंदर भी मोंटी कार्लो एडिशन ला सकता है जल्दी, क्योंकि यहाँ पर Kushaq के अंदर आ गया तो ऑब्वियसली स्लाविया के अंदर भी आना चाहिए। तो आपको क्या लगता है कि उसके अंदर क्या क्या चेंजेस करे जाएंगे? बाकी अगर Skoda एक डार्क एडिशन भी निकाल देता है इस कार का तो वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगेगा। बाकी अगर बात कर लेते हैं ना प्राइस की, तो प्राइस मेरे हिसाब से approximately fifty to sixty thousand rupees बढ़ने वाला है इस कार का, क्योंकि ये अब इस कार का नया टॉप एंड वेरिएंट बन जाएगा जो कि है Skoda Kushaq Monte Carlo edition. अभी वाले अगर टॉप एंड वेरिएंट स्टाइल की बात करते हैं तो उसका एक्स शोरूम प्राइस करंटली चल रहा है 18.79 लाख रुपीस एंड इसके ऊपर आप लगा लो फिफ्टी सिक्सटी थाउजेंड एक्स्ट्रा, तो अप्रॉक्सीमेटली आपको नाइनटीन लाख फोर्टी या फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ तक ये कार पड़ सकती है।
तो ये थी guys complete video. I hope you all enjoyed this video. Please share it with your friends and family. And guys video आपको कैसी लगी और ये वेरिएंट आपको कैसा लगा मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और साथ ही आपको नीचे कमेंट सेक्शन में लिंक मिल जाएगा इन्वॉल्व वन के मस्क कार परफ्यूम का, जिसे कि जाकर आप ज़रूर से बाय करें। Thank you.